नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपके लिए एक ऐसी ड्रिंक लेकर आए हैं जिसको लेने से आपके शरीर की एनर्जी बढ़ जाएगी, immunity आपकी स्ट्रोंग होगी और बीमारियों से आप दूर रहेंगे और 100 सालों तक आप हेल्दी स्वस्थ जिएंगे। तो चलिए बना लेते हैं आज की ड्रिंक। आज की ड्रिंक के लिए स्पेशल मैंने चीज़ें ली हैं। ये है सूखा हुआ चुहारा। इसकी जगह आप जो मार्केट से खजूर मिलती है ना, वो भी आप ले सकते हैं। मैंने लिया है यहाँ पर चुहारा, 9 से 10 मैंने चुहारे लिए हैं और मैंने ये रात भर के लिए इस तरीके से भिगोकर रख दिए थे। भिगोकर क्या होगा, ये अच्छे से फूल जाएंगे और इनमें से गुठली निकल जाएगी। आप इसको गर्म दूध में भी भिगोकर रख सकते हैं बनाने से 2 घंटे पहले। तो मैंने यहाँ पानी में भिगोकर इनको रख दिया था। इस तरीके से इनको काट कर इनकी गुठली अलग कर लेते हैं और इनको छोटे-छोटे पीस में इस तरीके से काट लेते हैं। तो ये तो मेरे कट चुके हैं और इनको डालेंगे हम मिक्सी जार में। मिक्सी जार में दोस्तों इसका पेस्ट बनाना है। पेस्ट किसके साथ बनेगा, इसमें डाल लीजिए थोड़ा सा दूध, जितने में अच्छे से डूब जाए। बस इसका पेस्ट तैयार करना है। पेस्ट आपने दरदरा सा ही रखना है, ज़्यादा महीन पेस्ट नहीं बनाना है, बस दरदरा सा रखना है। तो ये लीजिए दोस्तों, पेस्ट मेरा बन चुका है। इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। ढक्कन से भी आप इस तरीके से उतार लें ताकि आपका बिल्कुल भी चुहारा वेस्ट ना हो। अब लेते हैं अगली सीक्रेट चीज। यहाँ पर दोस्तों मैं ले रही हूँ एक पैन। पैन में डालते हैं थोड़ा सा देसी घी। आधा छोटा चम्मच आपने देसी घी डालना है, ज़्यादा घी नहीं डालना है। या फिर आप चाहें तो ज़्यादा घी डाल सकते हैं, लेकिन इसमें ज़रूरत नहीं है ज़्यादा घी डालने की। इसमें मैं ले रही हूँ 10 बादाम। 10 बादाम को आपने रोस्ट करना है और साथ में ले रही हूँ मैं यहाँ पर काजू और लेंगे पिस्ता। मैंने इन सब की मात्रा 10-10 रखी है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पर एक और सीक्रेट चीज़ ये है दोस्तों, सूखा हुआ नारियल के पीसीज। जैसे जो हम खोपा वगैरह बोलते हैं इसको, सूखा हुआ नारियल होता है, उसके मैंने ये पीसीज कर लिए हैं धोकर अच्छे से। इसको भी हम रोस्ट करेंगे। चाहे तो इसको कद्दूकस भी कर ले, मैंने थोड़ा सा कद्दूकस कर लिया है, थोड़े से के मैंने चाकू से पीसीज कर लिए हैं। तो इस तरीके से आपने इन चीज़ों को रोस्ट करना है। 2 मिनट आपके लग जाएंगे इसको रोस्ट करते हुए। रोस्ट आपने ये सिम गैस पर ही करना है ताकि ये जले ना और इसमें जो पोषक तत्व हैं वो ख़त्म ना हो। अब इसमें डालेंगे दोस्तों 10 ही मैंने यहाँ पर किशमिश ली है। किशमिश आप सबसे बाद में डालें क्योंकि किशमिश को भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, कम टाइम लगेगा, इसलिए मैं किशमिश बाद में डाल रही हूँ। किशमिश आपने धोकर ही डालनी है क्योंकि किशमिश थोड़ी सी गंदी सी रहती है, तो उसको आप धोकर ही यूज करें। तो इस तरीके से रोस्ट हो चुके हैं। अब इसको रखते हैं साइड और बना लेते हैं अपनी ड्रिंक। ड्रिंक बनाने के लिए दोस्तों आपने लेना है इस तरीके से पैन। पैन में आपने डालना है जरा सा देसी घी। इसमें भी दोस्तों आधा चम्मच आपने देसी घी डालना है या आधे चम्मच से कम भी आप यूज़ कर सकते हैं। देसी घी मैंने डाल लिया है और इसमें डालेंगे एक चम्मच पॉपी सीड। पॉपी सीड यानी खसखस। खसखस बहुत ही बढ़िया चीज़ है हमारी हेल्थ के लिए, इसका तो आप हर रोज़ यूज़ करें। तो इस तरीके से मैं इसको रोस्ट कर लूँगी। दोस्तों अब आप कहेंगे कि इसको मैं उन बादाम वगैरह के साथ भी रोस्ट कर सकती थी, तो नहीं दोस्तों, मैं इसको अलग से रोस्ट कर रही हूँ क्योंकि इसको रोस्ट होने में बहुत ही कम टाइम लगता है और हम इसी पैन में ही अपनी रेसिपी तैयार कर लेंगे। तो ये रोस्ट हो चुकी है। रोस्ट होते ही इसमें आपने डालना है दूध। दूध आप आधा किलो ले सकते हैं या एक किलो भी ले सकते हैं, बस हमने इसको थोड़ा सा गाढ़ा करना है दूध को। तो दूध आप अपने हिसाब से भी ले सकते हैं, यानी आप एक मेंबर के लिए बना रहे हैं या ज़्यादा के लिए बना रहे हैं तो उस हिसाब से आप गिलास माप के, कप माप के दूध ले सकते हैं। तो मैंने दूध डाल दिया है, इसको आपने उबाल देना है और जब तक ये दूध उबले तो हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। जो मैंने अभी ड्राई फ्रूट भुने थे, इस तरीके से रोस्ट किए थे, वो ठंडे हो चुके हैं। उनको ठंडा करके आपने ग्राइंडर में पीसना है। इनका भी दरदरा सा पाउडर बना लेना है। तो पाउडर मेरा बन चुका है। अब दूध को भी उबाल आ गया है। अब इसमें डाल लेते हैं ऐसी तीन चीज़ें जो आपकी हेल्थ को सुरक्षित रखेंगी। हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया है तीनों चीज़ें। पहली चीज़ इलायची का पाउडर। इलायची पाउडर आपने आधा छोटा चम्मच लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। और दो तीन पिंच मैं ले रही हूँ यहाँ पर दालचीनी। दालचीनी बहुत ही बढ़िया इंग्रेडिएंट है इस रेसिपी को बनाने के लिए। इससे आपके जो बॉडी की सारी बीमारियां हैं तकरीबन वो दूर हो जाएंगी। दालचीनी जो है वो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया रहती है। हम आगे आपको बताएंगे कि आपको इसको पीने से क्या-क्या फ़ायदे मिलेंगे। इस रेसिपी को बनाकर ज़रूर पिए। तो इसमें डाल लेते हैं चुटकी भर हल्दी। हल्दी भी बहुत बढ़िया इंग्रेडिएंट है हमारी हेल्थ के लिए। तो इन सब चीज़ों को आपने मिलाना है और इसको पकने देते हैं। जब तक कि ये पके तो हम आपको इसके फ़ायदे बताते हैं कि आप किस किस बीमारी में इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों हमने चुहारे लिए हैं। चुहारे जो है पाचन की समस्या को दूर कर देते हैं, हमारी हड्डियों को मजबूत करते हैं। इसको आप दूध के साथ वैसे भी खा लेते हैं तो आपके शरीर की कमजोरी दूर होती है, आपके शरीर को ये बलवान बनाता है। दूसरी चीज़ हमने इसमें ली है बादाम। बादाम से आपकी immunity बढ़ती है, दिमाग तेज होता है, प्रोटीन और आयरन का ये खूब अच्छा स्रोत है। तो जिन लोगों में खून की कमी रहती है उससे वो ठीक हो जाएगी। दोस्तों ब्लड क्लॉटिंग से भी ये बचाता है। और जो हमने इसमें किशमिश ली है, किशमिश के अनगिनत फ़ायदे होते हैं। किशमिश खाने से दोस्तों आपके शरीर में खून की कमी दूर होती है, खून साफ होता है, बहुत ही बढ़िया है आपकी हेल्थ के लिए। जो हमने बादाम लिए हैं ना, बादाम हमारे स्वास्थ्य को बरकरार रखता है, पाचन को भी मजबूत करता है, दिमाग को तेज करता है। इसके अलावा दोस्तों आप बादाम को वजन घटाने में भी यूज़ कर सकते हैं। डायबिटीज़ के लिए भी बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि कमजोरी आ जाती है डायबिटिक पर्सन को, तो उस कमजोरी को आप इसको खाने से दूर कर सकते हैं। काजू हमने डाले हैं इसमें, काजू से हमारी हड्डियां मजबूत होती हैं, जोड़ों का दर्द दूर होता है और जो ग्लूकोज लेवल है उसको भी ये कंट्रोल में करता है। काजू खाने से आपका पाचन तंत्र बहुत ही अच्छा रहता है और जो लोग वजन कंट्रोल करना चाहते हैं उनका वजन कंट्रोल रहता है। और काजू खाने से दोस्तों आपकी ब्यूटी भी बढ़ती है, आपके चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आती और ब्लड प्रेशर को आप इसको खाने से कंट्रोल में कर सकते हैं। और जो हमने इसमें पॉपी सीड डाले हैं, खसखस डाला है, तो वो भी हमारे पेट के लिए बहुत ही बढ़िया रहता है, मुंह के लिए बहुत ही बढ़िया है, यानी जिनके मुंह में छाले हो जाते हैं उस समस्या को दूर कर सकते हैं, कब्ज को दूर कर सकते हैं, इसको खाकर पेट की समस्याओं से राहत पा सकते हैं। इसमें पाचन तंत्र को सुधारने वाले तत्व होते हैं, फाइबर होता है इसमें, तो फाइबर को लेकर आपको ज़्यादा खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जिससे आपका मोटापा भी कंट्रोल में रहेगा। और जिन लोगों को अनिद्रा की समस्या है, नींद नहीं आती, वो भी इसका यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो इस ड्रिंक को रात को लेकर सो सकते हैं, बहुत ही बढ़िया असर दिखाएगा। चार दिन आप इसका सेवन करके देखें, चार दिन में आप अपने शरीर की जो कमजोरी है वो किस तरह से आपकी दूर होगी आप खुद ब खुद जान लेंगे। कमजोरी को ये दूर करता है और कैल्शियम का ये खजाना है। और हमने इसमें पिस्ता डाला है, पिस्ता हमारी आंखों के लिए बहुत ही बढ़िया रहता है और सूजन को घटाने में ये कारगर है। कोलेस्ट्रॉल को भी आप इससे कंट्रोल कर सकते हैं। और जो सूखा नारियल है वो भी एक बेस्ट फूड है हमारे लिए, खून की कमी को दूर कर देता है। महिलाओं में अक्सर आयरन की कमी हो जाती है, खून की कमी हो जाती है, तो उससे आप खून भी बढ़ा सकते हैं, हीमोग्लोबिन आपका बढ़ जाता है। इसमें आयरन होता है, मैग्नीशियम होता है और भी बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं इसमें। तो आप यदि इसका सेवन करते हैं आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया है, दिल के लिए काफ़ी बढ़िया है। जिन लोगों को ब्लॉकेज की समस्या रहती है या हाथ पैर सो जाते हैं तो वो इसका यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए बातों बातों में दोस्तों हमारा ये पक चुका है, दो से तीन उबाल इसमें आ चुके हैं। आप इसको सिम गैस पर ही पकाएं। अब दोस्तों इसमें डालेंगे वही पेस्ट जो हमने बनाया था चुहारों का। ये दोस्तों मैंने डाल लिया है। पेस्ट डालने के बाद आपने इसमें डालना है जो हमने बादाम वगैरह का पाउडर बनाया था वो डाल लेते हैं। और साथ में इसमें डालेंगे मिश्री। मिश्री आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें या ना भी डालें तो चलेगा। जैसे डायबिटीज़ वाले पर्सन इसको ले रहे हैं तो वो मिश्री ना डालें, क्योंकि चुहारा जो है वो पहले ही नेचुरल मीठा होता है, तो आपको कम मीठा ही खाना चाहिए डायबिटीज़ लोगों को। तो इस तरीके से मैंने मिश्री भी डाल ली है। ये तकरीबन एक बड़ा चम्मच होगा। आप अपने टेस्ट के अनुसार इसे डाल लें। आप शुगर की जगह इसका यूज़ करें या फिर आप देसी खांड यूज़ कर सकते हैं, या फिर बाद में आप इसमें गुड़ भी डाल सकते हैं, जैसे इच्छा हो वैसा आप कर लें। मिश्री हमारी बॉडी के लिए बहुत ही बढ़िया रहती है। अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं। मिश्री से भी बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं, जैसे कि आपको डायरिया है, डायरिया में आप इसका यूज़ कर सकते हैं। मेमोरी को बढ़ाना है आपने, उसमें यूज़ कर सकते हैं और कमजोरी, थकान इन सबको दूर कर सकते हैं, पाचन को बेहतर बना सकते हैं। तो कुल मिलाकर इस औषधि को हमने इतना बढ़िया तरीके से बनाया है कि आपके शरीर की तमाम बीमारियों में ये असर करेगा और कमजोरी को तो ये फटाफट से भगा देगा। चार दिन में असर देखना कि आपको कितना असर दिखाई देगा। आपके शरीर की ताकत इतनी बढ़ जाएगी, बलवान हो जाएंगे। जिस काम को आप लेकर पहले थका थका महसूस करते थे, अब वो काम इजीली कर पाएंगे। महिला हो या पुरुष, दोनों ही इस ड्रिंक को लें और अपने शरीर में ताकत को बढ़ाएं। जिन लोगों को दिल की समस्या रहती है, कोई भी दिल की प्रॉब्लम है, हार्ट ब्लॉकेज रहती है, वो भी इसका सेवन कर सकते हैं। और जिन लोगों का नाक बंद रहता है, सर्दी खांसी जुकाम जल्दी हो जाता है, immunity बढ़ाना चाहते हैं, तो इस ड्रिंक का जरूर सेवन करें। एक बार मेरे कहने से ये चार दिन पी कर देखो, आप हर रोज़ इसको बनाएंगे और हर रोज़ खाना चाहेंगे। तो इस तरीके से ये मेरी तैयार हो गई है, ये पक चुका है अच्छे से। आपने 10 मिनट इसको पकाना है सिम गैस पर। तो ये बन गई है हमारी ड्रिंक। इसको हम सर्व कर लेते हैं। कटोरी में चम्मच के साथ खाएं, कटोरी में डालकर, या फिर आप ग्लास में डालकर इसको पी सकते हैं। और इसको गार्निश कर लेते हैं पिस्ता, बादाम और काजू से। इस तरीके से आपको बहुत ही बढ़िया रेसिपी लगेगी। आप बच्चों को भी इसे दे सकते हैं, क्योंकि इसमें हमने सारी चीज़ें कूट पीस कर डाली है तो बच्चों को ज़्यादा पता नहीं लगेगा इसमें क्या है, वो भी इसे बहुत पसंद करेंगे। और यदि दोस्तों आप इस ड्रिंक को गर्मियों में बना रहे हैं तो इसको ठंडा करके भी यूज़ कर सकते हैं। ठंडा करके और भी मस्त लगेगी ये रेसिपी। तो दोस्तों इस रेसिपी को आप घर में ज़रूर बनाएं, अपनी बॉडी को स्ट्रॉन्ग बनाएं, हेल्थ को सुरक्षित रखें। इसको खाने से या पीने से आपकी बॉडी है बलवान होगी और तमाम बीमारियों से छुटकारा आपको मिलेगा। तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी रेसिपी? अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को SUBSCRIBE करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। धन्यवाद दोस्तों।